आज हम लोग C B S E tenth standard का पद्यखंड स्पर्श स्टार्ट करने वाले हैं। उसमें पहला पहला पद्य है साखी, जो कबीर जी ने लिखा हुआ है। आ, कबीर जी का जन्म तेरह सौ अट्ठानवे में काशी में हुआ माना जाता है। गुरु राम रामानंद के शिष्य कबीर ने 120 वर्ष की आयु पाई। अभी उनके बारे में इसमें बहुत कुछ लिखा हुआ है। तो कबीर जी का जो, कबीर जी पढ़े लिखे नहीं थे, उन्होंने जो भी जितने भी कुछ लिखे हैं, कविताएँ जो भी की है, ग्रंथ जो भी कुछ लिखा है, वो सब उन्होंने एक्सपीरियंस से लिखा हुआ है। मतलब जो भी है उनका एक्सपीरियंस है वो, ठीक है। तो अब अभी ये भी जो लिख रहे हैं, अभी हम लोग आज जो पोएम देखने वाले हैं वो है साखी। साखी मतलब क्या है? प्रत्यक्ष ज्ञान। हाँ, अभी देखो यहाँ पे साखी दिया है, देखो अभी यहाँ पे पाठ प्रवेश में दिया है। साखी शब्द साक्षी शब्द का ही तद्भव रूप है। साक्षी शब्द साक्ष्य से बना है, जिसका अर्थ होता है प्रत्यक्ष ज्ञान। यह प्रत्यक्ष ज्ञान गुरु शिष्य को प्रदान करता है। संत संप्रदाय में अनुभव ज्ञान की ही महत्ता है, शास्त्रीय ज्ञान की नहीं। संत संप्रदाय मतलब जो भगवान को ज़्यादा मानते हैं वो लोग सिर्फ प्रत्यक्ष ज्ञान के ज्ञान में ही ज़्यादा अनुभव रखते हैं। उनको ऐसा ज़्यादा बोलते हैं साइंटिफिक साइंटिफिक कुछ देख, साइंटिफिक रीज़न क्या है वो सब देखते नहीं। उनको सिर्फ अपने प्रभु से वास्ता रहता है और बाकी उसके पीछे साइंस क्या है वो उनको कुछ लेना देना नहीं रहता है। तो अभी ये पंक्ति में भी इन्होंने यही कहा है। इसमें उन्होंने जो भी प्रत्यक्ष ज्ञान मतलब उन, उन्होंने जो प्रत्यक्ष देखा है उसी के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। देखो क्या है साखी। ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोई, अपना तन शीतल करई औरन को सुख होई। कस्तूरी कुंडली बसई मृग ढूंढे बन माही, ऐसे घटी घटी राम है दुनिया देखे नाही। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही। सब अंधियारा मिटी गया जब दीपक देखा माही। सुखिया सब संसार है खावे खाए अरु सोवे, दुखिया दास कबीर है जागे अरु रोवे। बिरह भुवंगम तन बसै मंत्र न लागे कोई, राम वियोगी ना जीवै जीवै तो बौरा होई।
निंदक नेड़ा राखिए आंगनी कुटी बधाई, बिन साबन पानी बीना निर्मल करे सुभाई। पोथी पढ़ी पढ़ी जग मुआ पंडित भया न कोई, एके अशीर पीर का पीव का पढ़ै सु पंडित होई। हम घर जाल्या आपना लिया मुराडा हाथी, अब घर जालो तास का जय चले हमारे साथी। अभी देखो पहली साखी में उन्होंने क्या कहा है, ऐसी बोली बोलिए मन का आपा खोई। ऐसी बोली, बोली मतलब वाणी, वो कहना चाहते हैं कि ऐसी वाणी बोलिए, लोगों से ऐसे प्रकार से बात कीजिए कि मन का आपा खोई, वो लोग उनके मन का अहंकार जो है खोना चाहिए। मतलब वो लोग भी प्यार से, इतने प्यार से बातें करो कि वो लोग अपने से प्यार से ही अपने को रिप्लाई मिलना चाहिए। अपना तन शीतल करे औरन को सुख होई। ऐसी बोली से, प्यारी प्यार वाली अच्छी मधुर बोली से, बिना अहंकार वाली बोली से क्या होगा, तो अपना मन भी शीतल होगा, शीतल होगा मतलब हम लोग को भी तृप्ति मिलेगी, सेटिस्फि सेटिस्फिकेशन मिलेगा, सेटिस्फाई हो जाएंगे हम लोग। तो वही को बोल रहे हैं कि अपना मन शीतल होगा और औरों को सुख मिलेगा, मतलब उनको भी अपनी वाणी सुन के बहुत अच्छा लगेगा। आपा मतलब अहंकार। बाकी मीनिंग जो है मैं तुम लोग को लिख के दे दूंगी, भेज दूंगी क्या है। कस्तूरी कुंडली बसई मृग ढूंढे बनमाही, ऐसे घटी घटी राम है दुनिया देखे नाही। अभी कस्तूरी, कस्तूरी एक बहुत अच्छा सुगंध है उसका, कस्तूरी का, जो मृग, मृग मतलब हरिण, हिरन जो है, हिरन के नाभि में, कुंडली मतलब नाभि, तो हिरन के नाभि में कस्तूरी रहती है जिसका बहुत अच्छा सुगंध आता है, उसके, उसका परफ्यूम बनता है, सेंट, अगरबत्तियाँ वगैरह, बहुत अच्छा सुगंध है इसके लिए। तो वो जो देखो अभी हम लोग भी बहुत बार नोटिस किया रहेगा, हिरन जो है हमेशा भागते रहते हैं, तो वो क्यों भागता है, तो उसके पीछे एक रीज़न है कि वो भागने के लिए क्या ढूंढता, क्या ढूंढता है, तो उसके नाभि में जो कस्तूरी है वो उसके स्मेल को ढूंढते रहता है कि ये स्मेल कहाँ से आता है, बट उसको नहीं पता है कि वो उसके नाभि में ही है। अभी ये उदाहरण यहाँ पे इसके लिए दिया है कि कबीर जी कहना चाहते हैं कि परमेश्वर भगवान जो है हमारे सबके अंदर है, लेकिन हम लोग जो है उसको मंदिर मस्जिद मूर्तियों में ढूँढने की कोशिश करते हैं। तो ऐसा नहीं है। तो भगवान किधर है? तो हम लोग में ही है, सिर्फ देखने का नज़रिया चाहिए। देखो कहा गया है ऐसे घटी घटी राम है। जिस प्रकार से कस्तूरी हिरन के नाभि में है, उसी प्रकार से राम मतलब भगवान जो है वो हमारे अंदर है और सभी जगह पे है। लेकिन हम लोग उसको कहाँ पे ढूँढने को जा रहे हैं? तो मंदिर मस्जिद में ढूँढने को जा रहे हैं। जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही। सब अंधियारा मिटी गया जब दीपक देखा माही। क्या बोल रहे हैं कि जब मैं था तब हरि नहीं, मतलब जब मैं, मैं मतलब यहाँ पे मैं मतलब मैं खुद नहीं, तो मैं मतलब है अहंकार। जब मुझे अहंकार था तभी मेरे मन में भगवान के प्रति कुछ भी प्रेम नहीं था। लेकिन अभी क्या है, मेरे मन में हरि है और मेरे मन में अहंकार नहीं है। मतलब जहाँ पे अहंकार है वहाँ पे भगवान का रूप नहीं रहता है, और जहाँ पे भगवान का रूप है वहाँ पे अहंकार नहीं रहता है। सब अंधियारा मिटी मिटी गया जब दीपक देखा माही। दीपक मतलब कौन सा दीपक? तो भगवान। और अंधियारा मतलब हमारे अंदर का जो अज्ञान है, जो अहंकार है हमारे अंदर, वो अहंकार। सुखिया सब संसार है खाए अरु सोवे, दुखिया दास कबीर है जागे अरु रोवे। अभी यहाँ पे अरु, अरु मतलब क्या कहा है? तो अज्ञान रूपी अहंकार, अज्ञान रूपी अंधकार है। अरु मतलब अज्ञान रूपी अंधकार। देखो कबीर जी क्या कह रहे हैं कि लोग जो है अपने अज्ञान रूपी अंधकार में बहुत खुश है, क्योंकि उनको कुछ पता ही नहीं है क्या चल रहा है बाहर, वो अपने अपने में ही खुश है। लेकिन ये सब देख के संत दास कबीर जो है वो बहुत दुख है, दुखी है। बाकी जो लोग खुश है उनको किसी की कुछ पड़ी नहीं है, वो सिर्फ अपने अपने में खुश है, क्योंकि उन्हों उनमें अज्ञान रूपी अंधकार है। उनको दुनिया के बारे में नहीं तो भगवान के बारे में कुछ ज्ञान ज्ञान नहीं है। इसके लिए वो कबीर जी क्या कह रहे हैं कि अज्ञान रूपी अंधकार में लोग सिर्फ सोने का काम कर रहे हैं, खुश है, लेकिन ये सब देख के कि उनको भगवान के प्रति कुछ जिज्ञासा नहीं है, ये सब देख के कबीर जी, दास कबीर जी है वो खुद सिर्फ रो रहे हैं। मतलब उनको बहुत सोच में है कि अभी ये संसार का क्या होगा। बिरह भुवंगम तन बसई मंत्र न लागई कोई, राम वियोगी ना जीवई जीवई तो बौरा होई। अभी बिरह, बिरह मतलब बिछड़ना, भुवंगम, भुवंगम मतलब क्या है? तो सांप।
देखो अभी कहा, यहाँ पे कहा गया है कि अभी अगर हमारा कोई नज़दीकी, हमसे प्यार करने वाला अगर कोई बिछड़ जाता है तो उसको, उसका जो बिछड़ना है, उसका जो दुख है, वो एक सांप के जैसा हम, हमारे हर एक सुख निगल लेता है। हम लोग को और किसी, देखो मंत्र न लागे कोई, कोई मंत्र पाठ कुछ नहीं हम लोग को उसके आगे, जब भी हमारा कोई प्यार करने वाला अगर हम लोग से बिछड़ जाए तो हम लोग अपनी ही दुनिया में बहुत दुखी रह जाते हैं। राम वियोगी ना जीवै, जीवै तो बौरा होई। क्या बौरा? बौरा मतलब पागल। दास कबीर जी क्या कह रहे हैं कि देखो, जैसे कि हमारा कोई प्रिय व्यक्ति अगर बिछड़ जाता है तो उस पर कोई मंत्र का असर नहीं होता है। उसी प्रकार विश्व ईश्वर के वियोग में मनुष्य जीवित नहीं रहता है। ईश्वर के वियोग में मतलब जिसको ईश्वर की भांति कुछ प्यार नहीं है उससे मनुष्य जीवित नहीं रहता। ये सब देखो, उनको भगवान से तभी के टाइम में भगवान से आ, ऐसा रहता था कि भगवान ही सभी जगह है, ऐसा वो लोग मानते थे। इसके लिए उनका ऐसा कहना है कि अगर हम लोग भगवान से दूर है, ईश्वर के वियोग में मनुष्य जीवित नहीं रहता, और अगर वह जीवित भी रहता है तो वो क्या हो जाता है, तो पागल हो जाता है। फिर निंदक नेड़ा राखिए आंगनी कुटी बधाई, बिन साबन पानी बिना निर्मल करे सुभाई। सुभाई मतलब अपना स्वभाव, निंदक मतलब निंदा करने वाला, अपना बुरा सोचने वाला, बुरा बात बुरा बोलने वाला। नेड़ा मतलब अपने करीब, नज़दीक। मतलब कहा गया है कि जो अपनी निंदा करता है, जो अपने लिए बुरा सोचता है, जो अपना बुरा बोलता है, उसको हमेशा अपने आगे पीछे रखने का। मतलब आंगनी कुटी बधाई, इतना आगे पीछे रखना है कि आंगन में अपने वो आना जाना रहना चाहिए, उसकी बातें हमारे कान में आनी चाहिए कि वो क्या बोल रहा है, वो क्या अपनी निंदा कर रहा है। इससे क्या होगा कि उसके वो निंदा करने की वजह से हम हमारा स्वभाव, हमारा नेचर चेंज करेंगे और इतना चेंज हो जाएगा कि हम लोग को हमारा मन निर्मल करने के लिए किसी साबुन या पानी की ज़रूरत नहीं है। क्या कह रहे हैं, हमें निंदा करने वालों को अपने पास रखने का प्रबंध करना चाहिए, मतलब हमारे आसपास रहना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो हमारा कुछ बुरा बोल रहा है इसके लिए हम लोग उससे बात नहीं करना चाहिए, ऐसा नहीं है। तो वो बुरा बोल रहा है तो उसके साथ, उसके पास, उसको हमारे पास रखने का, ताकि उनकी बातों को सुनकर हम अपने अंदर की बुराइयों को त्याग कर सके, हम लोग हमारा स्वभाव जो है चेंज कर सके, अच्छा बना सके।
पोथी पढ़ी पढ़ी जग मुआ, पंडित भया न कोई, एके अशीर पीव का, पढ़े न पढ़े सु पंडित होई। क्या कहा है कि पोथी पढ़ पढ़ के, मतलब तुम लोग कितना भी पढ़ो, कितना भी पढ़ो, लेकिन ज़्यादा पढ़ने के बावजूद भी तुम लोग पंडित नहीं बन पाते, पंडित नहीं बन पाते। ऐसे एके अशीर पीव का, अशीर, अशीर मतलब अक्षर और प्रिय, पीव मतलब प्रिय। अभी क्या कहा है कि पोथी, पोथी पढ़ी पढ़ी जग मुआ, मुआ मुआ मतलब मरना, पंडित भया न कोई, एके अशीर पीव का, पढ़े सु पंडित होई। मतलब आ, लोग जो है पंडित, पंडित नहीं बन पा रहे हैं, सिर्फ पढ़ पढ़ के, पढ़ पढ़ के मर रहे हैं, वो पंडित नहीं हो पा रहे हैं। लेकिन जो इंसान सिर्फ भगवान का एक भी अक्षर उसको अगर पता है, ईश्वर का एक भी अक्षर अगर उसको पता है, पढ़ लेता है, तो वो पंडित कहलाता है। कहा गया है कि पढ़ते पढ़ते लोग मृत्यु को प्राप्त हो गए, परंतु लोगों को मृत्यु प्राप्त हो गई, परंतु कोई पंडित नहीं बन पाया। पढ़ पढ़ के लोग मर गए लेकिन वो पंडित नहीं बन पाए। लेकिन कबीर के अनुसार जो ईश्वर का एक अक्षर भी पढ़ लेता है तो वही पंडित कहलाता है, क्योंकि उसको सत्य का ज्ञान है, क्योंकि भगवान ने जो सत्य बनाया है, जो ये संसार बनाया है, उसका उसको ज्ञान है। हम घर जाल्या आपना, लिया मुह, लिया मुराड़ा हाथी। मुराड़ा, मुराड़ा मतलब जलती हुई लकड़ी। अभी यहाँ पे जलती हुई लकड़ी मतलब ज्ञान लिया है। हम घर जाल्या आपना, लिया मुराड़ा हाथी, अब ज, अब घर जालो तास का, जे चले हमारे साथी। हाँ, क्या कहा है कि कबीर ने अपने मोह माया रूपी घर को जलाकर त्याग किया है। मोह माया के घर, घर को मतलब क्या है, मोह माया रूपी जो घर है, जो भी संसार है, उस उनको कवि ने त्याग किया है। मोह, मोह माया मतलब ना उनको रिश्तेदार है, ना कुछ है, ना, ना सुख है, ना दुख है, मुझे ये चाहिए, पैसा चाहिए, ऐसा वैसा कुछ नहीं है उनको। उन्होंने ये सब चीज़ें त्याग की है और अज्ञान, ज्ञान रूपी एक लकड़ी, जलती हुई लकड़ी मतलब ज्ञान रूपी लकड़ी उन्होंने अपने हाथ में लिया, ली है। और वो क्या कह रहे हैं, अब घर जालो तास का, मतलब जो मेरे साथ जो आएगा, जे चले हमारे साथी, जो भी मेरे साथ आएगा, मतलब जो भी ये भगवान के, भगवान के नज़दीक, मतलब भगवान का संसार का जिसको सत्य मालूम पड़ेगा, उसका भी मैं घर अब घर तास का जलाऊंगा, मतलब उसका भी मैं घर जलाऊंगा। जलाऊंगा मतलब उसके, उसके घर में कि नहीं तो उसके मन में जो अंधकार है, अज्ञान रूपी जो अंधकार है, उसको भी मैं जलाऊंगा। कबीर क्या कहते हैं? कबीर ने अपने मोह माया रूपी घर को जलाकर ज्ञान प्राप्त कर लिया है। अब उनके हाथों में जो जलती हुई मशाल है वो उनसे क्या करेंगे, तो अब वो उसका घर जलाएंगे जो उनके साथ जाना चाहता है। ठीक है, अभी इसके अंदर देखो प्रश्न प्रश्न अभ्यास दिया हुआ है, तो ये प्रश्न अभ्यास भी तुम लोग लिखो, मिल जाएगा सब, ढूंढोगे तो सब मिल जाएगा। ठीक है, उसमें मीनिंग्स भी दिए हुए हैं और एक्स्ट्रा मीनिंग्स जो भी रहेंगे मैं आपको दे दूंगी, तुमको किसी को कुछ डाउट रहेगा तो। ठीक है, इसके क्वेश्चन आंसर्स लिखो, ढूंढो और लिखो। और ये पोएम भी जो है साखी, वो भी वन टाइम लिख के मुझे भेज दो। ठीक है, ओके, बाय बाय।